हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Blue India. आगे आने वाले समय में लेटेस्ट इंफॉर्मेशंस को जानने के लिए अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के अंत में वीडियो को लाइक जरूर करें। मैं Mansi Arora blue India channel में आपका स्वागत करती हूं। होम न्यूज क्या चल रहा है? वो लड़की जो डॉनल्ड ट्रंप से उन्हीं के स्टाइल में बदला लेती है। जनवरी 21, 2021, 12:29 पीएम। वो लड़की जो डॉनल्ड ट्रंप से उन्हीं के स्टाइल में बदला लेती है। वर्ल्ड फेमस पर्यावरण activist Greta Thunberg social media पर डॉनल्ड ट्रंप से बदला लेने का कोई मौका नहीं छोड़ती। उनकी स्टाइल ऐसी है कि लोगों का ध्यान अपने आप उनकी तरफ खिंचा चला जाता है। अंग्रेजी की कहावत है, revenge is a dish best served cold. मतलब बदला जितना इत्मीनान से लिया जाए उतना बेहतर। युवा पर्यावरण कार्यकर्ता Greta Thunberg और डॉनल्ड ट्रंप की अदावत किसी से छुपी नहीं है। ट्रंप जब तक America के राष्ट्रपति रहे, हमेशा Greta Thunberg को इशारों में तंज कसते रहे। ग्रेटा ने अब एक बार फिर से ट्रंप को उन्हीं की स्टाइल में जवाब दिया है। 18 बरस की Greta Thunberg स्वीडन की हैं। वर्ल्ड फेमस पर्यावरण एक्टिविस्ट भी हैं। खबरों में इसीलिए रहती हैं क्योंकि डॉनल्ड ट्रंप से उनका 36 का आंकड़ा है। Greta Thunberg ने बेहद कम उम्र में ही पर्यावरण को लेकर International फोरम पर अपनी बात रखनी शुरू कर दी थी। ट्रंप लगातार पर्यावरण से जुड़े मुद्दों को नकारते रहे हैं। वे ग्लोबल वार्मिंग जैसी समस्याओं को भी हॉक्स या फर्जी बताते रहे हैं। इसकी वजह से दोनों एक दूसरे पर हमला करने का कोई मौका नहीं छोड़ते। बुधवार को भी ऐसा ही हुआ। ट्रंप की व्हाइट हाउस से विदाई पर Greta Thunberg ने ट्वीट करते हुए यह सीधा निशाना साधा और कहा, वह एक बहुत शानदार बुढ़े व्यक्ति नजर आ रहे हैं जो चमकदार और शानदार भविष्य की तरफ बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। इसे देखना अच्छा है। Trump Thunberg. डेढ़ साल पहले ट्रंप ने हूबहू ट्वीट किया था। Greta Thunberg ने उस ट्वीट पर ट्वीट का बदला लेते हुए किया। अब ग्रेटा ने ट्रंप को उन्हीं के स्टाइल में जवाब दिया। वैसे पहला मौका नहीं है जब Greta Thunberg ने ट्रंप को उन्हीं के स्टाइल में जवाब दिया हो। पिछले साल जब America में राष्ट्रपति चुनाव के वोटों की काउंटिंग चल रही थी, तब ट्रंप इसमें डेमोक्रेटिक पार्टी के जो बाइडन से पीछे चल रहे थे, गड़बड़ी के आरोप लगाए थे। इसे लेकर उन्होंने ये ट्वीट किया था और कहा कि इस मतगणना को बंद करो। ट्रंप के इसी ट्वीट पर ग्रेटा ने तब लिखा था, कितना मूर्खतापूर्ण है। डोनाल्ड को अपने एंगर मैनेजमेंट की प्रॉब्लम पर काम करना चाहिए। फिर किसी दोस्त के साथ जाकर कोई पुराने जमाने की फिल्म देखनी चाहिए। Chill Donald chill.
ट्रंप क्रेटा। वैसे तो ट्रंप को भूतपूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति बनने पर विदाई संदेश देने वाले बहुत लोग रहे, लेकिन ग्रेटा का विदाई मैसेज कुछ खास था। डेढ़ साल पहले ट्रंप ने हूबहू ट्वीट किया था। क्या कहा, ट्वीट में कुछ खास नहीं दिखा। दरअसल तकरीबन डेढ़ साल पहले Greta Thunberg ने यूनाइटेड नेशंस यानी यूएन में पर्यावरण को लेकर भाषण दिया। इस दौरान उन्होंने पर्यावरण का ख्याल न रखने को लेकर विश्व बिरादरी को काफी लताड़ लगाई थी और यह भी कहा था कि सबको सिर्फ पैसा कमाने की चिंता है। उनका गुस्सा और उनके तेवर ऐसे थे कि जैसे पूरी दुनिया का ध्यान उनकी तरफ खिंचा चला गया हो। ग्रेटा के इस शानदार भाषण पर एक वेबसाइट ने ट्वीट किया। उस पर ट्वीट पे ट्रंप ने रिप्लाई करते हुए लिखा था, वह एक बहुत शानदार बच्ची नजर आ रही है जो चमकदार और शानदार भविष्य की तरफ बढ़ती दिख रही है। इसे देखना अच्छा है। ट्रंप थनबर्ग। डेढ़ साल पहले ट्रंप ने हूबहू ट्वीट किया था। Greta Thunberg ने उस ट्वीट पर ट्वीट का बदला लेते हुए किया। अब ग्रेटा ने ट्रंप को उन्हीं के स्टाइल में जवाब दिया। वैसे पहला मौका नहीं है जब Greta Thunberg ने ट्रंप को उन्हीं के स्टाइल में जवाब दिया हो। पिछले साल जब America में राष्ट्रपति चुनाव के वोटों की काउंटिंग चल रही थी, तब ट्रंप इसमें डेमोक्रेटिक पार्टी के जो बाइडन से पीछे चल रहे थे, गड़बड़ी के आरोप लगाए थे। इसे लेकर उन्होंने ये ट्वीट किया था और कहा कि इस मतगणना को बंद करो। ट्रंप के इसी ट्वीट पर ग्रेटा ने तब लिखा था, कितना मूर्खतापूर्ण है। डोनाल्ड को अपने एंगर मैनेजमेंट की प्रॉब्लम पर काम करना चाहिए। फिर किसी दोस्त के साथ जाकर कोई पुराने जमाने की फिल्म देखनी चाहिए। Chill Donald chill. Trump Greta Thunberg. इससे पहले भी ग्रेटा ट्रंप को उन्हीं के ट्वीट पर उन्हीं की भाषा में जवाब दे चुकी हैं। इसकी भी कहानी है। दरअसल पिछले साल Greta Times person of the year चुनी गई थी। इस पर ट्रंप ने ग्रेटा को ऐसे ही गुस्सा मैनेज करने और दोस्त के साथ पुरानी फिल्में देखने की सलाह दी थी। ग्रेटा ने एक साल बाद यही बात ट्रंप के लिए कही थी। सत्रह साल की बच्ची ने दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश कहलाने वाले America के राष्ट्रपति को आईना दिखाने का काम किया, वो भी ट्वीट में केवल नाम की अदला बदली करके। फिलहाल वह अकाउंट हमेशा के लिए सस्पेंड हो चुका है, जिसके जरिए ट्रंप गाहे बगाहे Greta Thunberg पर तंज किया करते थे। वॉशिंगटन में संसद भवन पर चढ़ाई करने वाले अपने समर्थकों को उकसाने के आरोप में अब ट्रंप और Greta Thunberg के बीच की यह तकरार फिर से तभी देखने को मिलेगी जब ट्रंप ट्रिप पर लौटेंगे। ऐसी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन को जानने के लिए अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक जरूर करें।